रविवार को लगने वाला सूरी ग्रहन बहुत विशीश मैना जा रहा है। बताया जा रहा है कि 25 साल बाद ऐसा सूरी ग्रहन लगेगा जिसमें दिन में 12 बजी रात जैसा अंधीरा होगा। हिमाचुल प्रदेश में 25 साल बाद ऐसे सयोग बने हैं कि प्रदेश की अधिकाश हिस्से में सूरी ग्रहन दिखाई दीगा। ये ग्रहन सुबह 10 बचकर 20 मिनिट पर आरंभ होगा जो दोपहर 1 बचकर 48 मिनिट पर समाप्त होगा। सूरी ग्रहन दोपहर के आसपास 95 प्रतिशत होगा। हिमाचुल प्रदेश साइंस एंड टेक्नलोजी विभाग ने सभी लोगों से अपील की है। इस ग्रहन को नगन आखों से ना देखें। 25 साल बाद होड़ ही इस खगोली घटना को देखने और अनुभव करने के लिए हिमाचुल प्रदेश साइंस एंड टेक्नलोजी विभाग ने विशेश विवस्था की है। शिमला के आतिहासिक रिज मैदान पर पदम देव कॉंपलेक्स में विशेश सोलर फिल्टर की मदद से सूर ग्रहन दिखाया जाएगा। इसके रावा राज सची वाले में भी ग्रहन को देखने की व्यवस्था की जाएगी। इसका उदेश ग्रहन से जुड़े तमाम अंधिवश्वासों को दूर करना है। हीमकोस्ट ने सभी जिलू के प्रात्मिक शिक्षा उपनिदेशकों से सोलर फिल्टर की व्यवस्था करने को कहा है ताकि इस घटना को आम लोग भी देख सकें। अब्सक्राइब चनल और प्रेंग प्रेंग जाएगी।